हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बालिग लड़का लड़की kaise court marriage कर सकते हैं। कोर्ट मैरिज का एक सीधा साधा फंडा है कि अगर आप कोर्ट मैरिज कर रहे हैं, इसमें एक बात तो बिल्कुल क्लियर है कि आपके पेरेंट्स शादी के लिए राज़ी नहीं है या फिर आप चुपके से शादी करना चाहते हैं, इसीलिए आप कोर्ट मैरिज कर रहे हैं। अगर आपको कोई नॉर्मली शादी करनी है, सब कुछ राज़ी बाजी है, तो आप वैसे ही शादी कर सकते हैं डोमेस्टिक तरीके से, क्योंकि ऐसी कोई वजह है इसीलिए आप कोर्ट मैरिज करने का तरीका सर्च कर रहे हैं या फिर कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं। तो अगर आप दोनों बालिग हैं, लड़का भी बालिग है लड़की भी बालिग है और कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं, तो इसका मैं एक आसान तरीका मैं बता देता हूँ। अगर आप जो है अपने पेरेंट्स को नहीं बताना चाहते, अपने परिवार को नहीं बताना चाहते, चुपके से शादी करना चाहते हैं और ये भी चाहते हैं कि बाद में भी कोई लफड़ा ना रहे, पुलिस का कोई चक्कर भी ना रहे, लड़की वाले के जो पेरेंट्स होते हैं वो भी किसी भी तरह की कोई कार्रवाई करें तो वो भी बेअसर हो जाए, तो इसका एक सीधा साधा फंडा है। देखिए, ऐसे तो आप अगर आप किसी और धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं, हिंदू धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं, तो आप किसी मंदिर में जा कर के, आर्य समाज के जो मंदिर होते हैं, जो सर्टिफाइड होते हैं, जो सर्टिफिकेट जारी करते हैं मैरिज का, वहाँ पर जा कर के आप शादी कर सकते हैं। या फिर जो इस मुस्लिम लॉ में भी ऐसा है कि जो ऐसे काजी होते हैं जो सर्टिफिकेट जारी करते हैं शादी का, तो वहाँ पर जा कर के आप निकाह कर सकते हैं। उसके बाद क्या है, अब आपने निकाह कर लिया या फिर आपने किसी मंदिर में, आर्य समाज मंदिर में जा कर के शादी कर ली, वहाँ से सर्टिफिकेट आपने जनरेट कर लिया। अब ये जो डॉक्यूमेंट है इसके आधार पर आप चाहें तो किसी बैंक में अकाउंट खुलवा लीजिए, कोई पॉलिसी वगैरह ले लीजिए, ठीक है। तो आपके पास एक डबल डॉक्यूमेंट हो जाएगा। एक तो ये आपका सर्टिफिकेट हो गया, या फिर आपने कोई बैंक अकाउंट खुलवा रखा है, कोई पॉलिसी वगैरह ले रखी है, तो वो भी एक <clears throat> जो है डॉक्यूमेंट हो जाएगा, जो कि जिसमें आपको वाइफ करके शो करेगा। मतलब कि जब भी पत्नी का नाम, पत्नी के नाम से पॉलिसी ले रहे हैं तो उसमें पति का नाम ओपन कर दिया जाता है, ठीक है। या फिर जॉइंट में कोई पॉलिसी, जॉइंट में कोई अकाउंट वगैरह खुलवा लीजिए। या फिर अगर आप ये भी नहीं करा सकते तो पहला डॉक्यूमेंट तो आपके पास है ही, समझ लीजिए क्या जो निकाहनामा है या फिर जो आर्य समाज का जो सर्टिफिकेट है। इसके आधार पर आप ऐसा कर सकते हैं कि आप मैरिज सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। दो गवाह कर लीजिए, दो गवाह लड़की की तरफ से, दो गवाह आपकी तरफ से, और ऑनलाइन जो है मैरिज सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर दीजिए। उसका जो <clears throat> प्रिंट आउट होता है उसको आप निकलवा लीजिए। अब आपके पास क्या हो गया, एक तो हो गया आपका मैरिज का प्रूफ, और दूसरा आप मैरिज सर्टिफिकेट की जो आपने अप्लाई किया है इस फॉर्म की कॉपी को लेकर के आप हाई कोर्ट जा सकते हैं। क्यों? वैसे तो आपकी शादी हो गई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि लड़की वाले इस तरह की एफ I R दर्ज करा देते हैं कि हमारी लड़की का अपहरण कर लिया है, तो उस मामले में ये चीज़ आपको फ़ायदा देगी। देखिए, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके पेरेंट्स आपके अगेंस्ट कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, आप घर से फ़रार हो चुके हैं, घर से बाहर हैं, भाग गए हैं, और आपको फिर भी बिलीव है कि आपके घर वाले आपके अगेंस्ट कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, तो फिर आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको ऐसा अंदेशा है कि लड़की को आप भगा के लेके आए हैं या फिर आप फ़रार हैं और लड़की वाले कोई भी कार्रवाई कर सकते हैं या फिर कोई भी एफआईआर दर्ज करा सकते हैं, तो उससे निपटने का भी तरीका मैं आपको बता देता हूँ। कभी-कभी ऐसा होता है कि लड़की वाले पुलिस को कुछ पैसे दे कर के लड़का पक्ष वालों को तंग कराते हैं, परेशान कराते हैं, ठीक है, मारपीट करवा देते हैं। तो उससे भी बचने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ऐसे मामले में ज़्यादातर देखा गया है लड़की वाले आईपीसी की धारा तीन सौ तिरसठ और तीन सौ छियासठ के तहत ज़्यादातर अपहरण की एफआईआर दर्ज कराते हैं कि हमारी लड़की को अपहरण कर लिया है। अगर नाम मालूम है तो नामजद होती है, नहीं तो अज्ञात में कर देते हैं। बाद में पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है मामले को। तो इससे बचने के लिए क्या है कि जो आपने शादी की है तो शादी का प्रूफ तो आपके पास है ही, और जो भी आपने ऑनलाइन अप्लाई किया है वो आपके पास डॉक्यूमेंट है। इन डॉक्यूमेंट को लेकर के आप चले जाइए कहाँ पर, हाई कोर्ट। और हाई कोर्ट से आपने जो शादी की है उस पर आप प्रोटेक्शन ऑर्डर ले लीजिए। कम से कम दो महीने का आपको प्रोटेक्शन ऑर्डर मिल जाएगा। पुलिस आपको दो महीने तक आपको तंग नहीं कर सकती, परेशान नहीं कर सकती। अगर इस दौरान या इससे पहले आपकी अगेंस्ट कोई भी एफआईआर दर्ज हो गई और आपको नहीं पता है तो उसमें क्या होगा, <clears throat> आप थाने आ जाइए, एक सौ इकसठ का बयान नोट कराइए और मजिस्ट्रेट के यहाँ पर एक सौ चौंसठ का बयान हो जाएगा। उसमें आप कह देंगे कि आपने स्वतंत्र रूप से आपने ये <clears throat> जो है शादी की है, आप बालिग हैं, तो उसमें एफ I R लग जाएगी, नहीं तो ये हाई कोर्ट का ऑर्डर आ जाएगा। उसके बाद पुलिस भी आपको तंग नहीं कर पाएगी, परेशान भी नहीं कर पाएगी। तो ये भी एक तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि मान लीजिए कि आप हाई कोर्ट भी नहीं जाना चाहते, तो उसका तरीका ये है कि आपने जो शादी की है, ठीक है, और आपके पास शादी का प्रूफ है ही, अगर आपके अगेंस्ट ऐसी कोई एफ I R दर्ज होती है तो पुलिस तो भाई लड़की एक सौ तिरसठ की अपहरण की एफ I R हो गई तो लड़की को तो बरामदगी करेगी, और लड़की आप दे दें तो अच्छा, अगर आप लेके भागते फिरेंगे तो उस मामले में क्या होगा, पुलिस तंग करेगी। तो अगर कोई भी एफ I R हो रही है तो आपको थाने आना चाहिए और थाने में आपको <clears throat> जो है एक सौ इकसठ का बयान दीजिए और मजिस्ट्रेट के यहाँ पर पुलिस ही कराएगी, एक सौ चौंसठ का बयान कराएगी मजिस्ट्रेट के सामने। और मजिस्ट्रेट के सामने लड़की ये कह देती है कि हाँ, मैंने अपनी मर्ज़ी से, मैं बालिग हूँ, मैंने अपनी मर्ज़ी से फ़लाने फ़लाने व्यक्ति के साथ शादी कर ली है, ठीक है, मैं अपनी पसंद से की है, मैं किसी के साथ कोई आ, किसी ने मेरे साथ ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की और मैं इनके साथ ही रहना चाहती हूँ। तो बस इन्हीं बयानों के आधार पर पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन करते हुए फाइनल रिपोर्ट के रूप में एफ I R लगा देगी। वो एफ I शादी करने का मैं एक और एक आसान तरीका आपको बता देता हूँ। अगर आपको ऐसा बिलीव है कि दोनों पक्षों के लोग किसी भी तरह की कोई भी कानूनी कार्रवाई नहीं करेंगे या फिर करेंगे, लेकिन अगर आप अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं किसी वकील की मदद से। अगर आप दोनों बालिग हैं, कोई भी नाबालिग होने की गुंजाइश नहीं है, तो ऐसा कर सकते हैं आप कचहरी से नोटरी करा सकते हैं, ठीक है। और इस डॉक्यूमेंट के आधार पर आप लोग अगर बालिग हैं तो एक साथ रह सकते हैं। और अगर आपके ख़िलाफ़ कोई भी कानूनी कार्रवाई होती है, कोई भी एफआईआर होती है, ज़्यादातर देखा जाता है लड़कों के ख़िलाफ़ एफआईआर होती है कि फ़लाना फ़लाना लड़के ने हमारी लड़की का अपहरण कर लिया, ज़बरदस्ती उससे शादी कर ली है, तो उस मामले में कोई भी एफआईआर हो रही है तो उसमें पुलिस लड़की को बरामद करती है। उस कंडीशन में आपको भागना नहीं चाहिए। पुलिस को ज़रूरी है एक सौ चौंसठ का बयान नोट करना, और उस मामले में पुलिस एक सौ चौंसठ का बयान नोट करती है और बयानों के आधार पर जब कोर्ट में बयान होता है मजिस्ट्रेट के सामने, तो उन बयानों के आधार पर अपना जो भी इन्वेस्टिगेशन होता है उसके आधार पर क्या करती है, अपनी फाइनल रिपोर्ट के रूप में कोर्ट में एफआर लगा देती है। एफआर का मतलब है फॉल्स रिपोर्ट। जो रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी, जो सूचना हमें मिली थी, वो हमने अपनी इन्वेस्टिगेशन में <clears throat> साक्ष्यों के अभाव में जो है उसमें हम एफआर लगा रहे हैं। तो वो एक उनका एक तरीका होता है एफआर लगाने का। साक्ष्य के अभाव में लगा रही है, कंप्रोमाइज़ के आधार पे वो एफआर लगा रही है, बयानों के आधार पर वो एफआर लगा रही है, तो वो उनका एक तरीका होता है। ये चीज़ मैं सिर्फ आपको समझाने की बात कर रहा हूँ। देखिए, अगर आप इसमें जो मैंने आपको बताया है सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप कोई भी शादी करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो एक बार एक वकील से राय ले लीजिएगा, तभी आप ऐसा कोई स्टेप लीजिए। कभी-कभी ऐसा होता है कि आपने मेरी बात सुन ली और आपने कर ली शादी और पता चला कि कल के बाद हो गई छुट्टियां, तो आपकी बन जाएगी तब तक बैंड। ठीक है, कभी-कभी ऐसा होता है हड़ताल हो जाती है, छुट्टियां पड़ जाती हैं और आप शादी करके आ गए और बाद में हो गई आपकी एफआईआर, तो पुलिस आपके मतलब कि बुरा हाल कर देगी। तो सारी चीज़ पहले से प्लान की जाती है कि क्या करना है, और वकील भी आपको एक सही राय देता है ताकि आपको वो इस तरह की आ, पुलिस के द्वारा जो होने वाली जो एक्टिविटी हैं, जो मारपीट है, उससे बचा सके। पुलिस द्वारा जो टॉर्चर करती है पुलिस, उससे तुमको सुरक्षा दे सके। इसलिए वकील पहले से तैयारी कर लेता है कि तुम्हारे, तुमको बचाना कैसे है, तुम्हारी शादी कैसे करनी है, कैसे हाई कोर्ट जाना है, अगर कोई एफआईआर हुई है तो उससे कैसे तुमको बचाना है। सारी चीज़ प्लानिंग पहले से होती है, तब जा कर के आप कोर्ट मैरिज करें। सो गाइस, ये था पूरा video. I hope you like this video. अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel Afzal LLB को और दबाइए बेल आइकॉन अपडेट हर नया वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।